आज आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप अपने phonepe पर अकाउंट कैसे क्रिएट कर सकते हैं, वो भी विदाउट एटीएम कार्ड के, मतलब Bina Atm Card के आप अपने phonepe account को कैसे क्रिएट कर सकते हैं, जो कि आज की इस वीडियो में डिटेल टू डिटेल हम बात करेंगे। सो वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी। इस वीडियो लाइक कर चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। So without wasting any more time let's get started.
इस विदाउट एटीएम कार्ड के phonepe account क्रिएट करने के लिए सिंपल से phonepe एप्लीकेशन को प्ले स्टोर के थ्रू डाउनलोड कर लेना है। कई जैसे ही डाउनलोड कर लेते हैं, जो भी नंबर से आपका बैंक अकाउंट हो उस नंबर से आपको इधर पर लॉगिन कर लेना है अपने phonepe account को। जैसे ही इंटर करते हैं आपके रजिस्टर फ़ोन नंबर पर ओटीपी आएगा और डायरेक्टली आपका लॉगिन हो जाएगा। कुछ परमिशंस मांगी जाएंगी एंड परमिशंस को अलाउ करना है, थोड़ा सा आपको वेट करना है। ये phonepe account आपका क्रिएट हो रहा है। कुछ इस टाइप का इंटरफेस देखने को मिलेगा। सबसे पहले तो इधर पर आपको ऐड बैंक अकाउंट का एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है। इस ऐड बैंक अकाउंट पर आपको सिंपल से क्लिक कर देना है। गई जैसे ही ऐड बैंक अकाउंट पर क्लिक करते हैं, आपका जिस भी बैंक पर अकाउंट हो उस बैंक को आपको सिलेक्ट कर लेना है। जैसे कि हमारा एसबीआई में, तो एसबीआई को हम सिलेक्ट कर लेते हैं। जैसे कि हमारा अकाउंट फाइंड हो रहा है एंड सिंपल से कुछ इस टाइप का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। आपकी अकाउंट डिटेल आ जाती है, तो सेट यूपीआई पिन का एक ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। इधर पर आपको नीचे ऑप्शन देखने को मिल जाता है सेट यूपीआई पिन, इस पर आपको क्लिक करना है। कहीं जैसे ही क्लिक करते हैं आपके पास में दो ऑप्शन इधर पर शो होंगे। सबसे पहले तो आपको आधार का ऑप्शन शो होगा, इसके बाद डेबिट कार्ड एटीएम कार्ड का ऑप्शन शो होगा। अब डेबिट कार्ड एटीएम कार्ड तो है नहीं आपके पास, आपको अपने आधार से अपने अकाउंट को क्रिएट करने के लिए, अपने यूपीआई को क्रिएट करने के लिए सिंपल से आधार सेलेक्ट करना है एंड प्रोसीड के बटन पर आपको क्लिक कर देना है। गाइस जैसे ही क्लिक करते हैं तो आपके पास में कुछ इस टाइप का इंटरफेस आ जाएगा। वेरीफाई आधार नंबर का एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है। अब आपको इधर पर अपने आधार नंबर को एंटर कर देना है, जो कि आपके फर्स्ट के सिक्स डिजिट इंटर करने हैं इधर पर, एंड प्रोसीड पर आपको क्लिक कर देना है। और एक चीज़ और भी बता दूं, आपके आधार से आपका यही फ़ोन नंबर लिंक होना चाहिए और उसी आपके आधार से आपका बैंक अकाउंट भी लिंक होना चाहिए। अब सिक्स डिजिट डालते हैं एंड प्रोसीड के बटन पर हम क्लिक करते हैं।
एंड इसके बाद आपके फ़ोन नंबर पर, रजिस्टर फ़ोन नंबर पर एक ओटीपी आएगा, जो कि आपके आधार से रजिस्टर फ़ोन नंबर होगा। उस ओटीपी को इंटर करने के बाद नेक्स्ट आप जैसे ही करते हैं एंड इसके बाद आपके बैंक अकाउंट से एक ओटीपी आएगा, उस बैंक अकाउंट के ओटीपी को इंटर करना है। एंड गाइस फिर आपको एक यूपीआई पिन सेलेक्ट करने का ऑप्शन आएगा, मतलब यूपीआई पिन क्रिएट करने का ऑप्शन आएगा। सिक्स डिजिट का या फिर फोर डिजिट का जो भी आपके पास में यूपीआई आ रहा हो तो उस पिन को आपको क्रिएट कर लेना है। इसके बाद नेक्स्ट पर आप क्लिक कर दें, फिर से आपको री एंटर यूपीआई पिन करना है एंड फिर से आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। बस इतना ही प्रोसेस आपको देखने को मिल जाता है, आपका यूपीआई पिन सेट हो जाएगा। आगे का प्रोसेस इसलिए नहीं बता पाया मैं आपको लाइव कर कर, because थोड़ा सा मेरा वीडियो मिसिंग हो गया था, मतलब वीडियो रिकॉर्डिंग थी वो ऑफ हो गई थी, इसलिए आगे का प्रोसेस मैं आपको नहीं बता पाया। बट जैसे जैसे मैंने आपको बोला वैसे वैसे आपको करना है, आपका आधार के थ्रू आपका यूपीआई पिन सेट हो जाएगा, कोई भी दिक्कत नहीं है। सो गाइस इस तरीके से आप बड़ी ही आसानी से अपने phonepe account को विदाउट एटीएम कार्ड के थ्रू अपने बैंक अकाउंट से लिंक कर सकते हैं।
एंड उससे मनी वगैरह ट्रांसफर कर सकते हैं, कोई भी आपको दिक्कत देखने को नहीं मिलती। सो गाइस आज की इस वीडियो में कुछ नई इन्फॉर्मेशन आपके साथ में शेयर करनी थी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना। Thanks for watching guys.